हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम आप लोगों के लिए रेसिपी लाए हैं बेसन और आलू की टिक्की। एकदम चटपटी टिक्की बनाएंगे, ये सभी को बहुत पसंद आती है और बिल्कुल वैसी बनाएंगे जैसी आपको दुकानों पर मिलती है। तो बिल्कुल आज हम दुकान वाली टिक्की बनाएंगे, सेम टू सेम उसी तरीके से। तो यहाँ पे मैंने पाँच से छः उबले हुए आलू ले लिए हैं। ज़्यादा मात्रा में बना रही हूँ क्योंकि आज सब लोग खाएंगे ये टिक्की। थोड़ी सी धनिया इसमें डाल दिया है। आलू अभी हमने ताज़ा बॉयल किया था तो हाथों से ही मसल दिया है। दो से तीन हरी मिर्च ले लिया है, धनिया ले लिया है एक कटोरी, एक प्याज बारीक चॉप करके ले लिया है, थोड़ा सा अदरक चॉप करके ले लिया है, भुने हुए जीरे का पाउडर एक चम्मच, नमक स्वाद के अनुसार एक चम्मच, चिली, आप अगर तीखा खाते हो तो रेड चिली पाउडर ले लीजिए, मैंने यहाँ पे कश्मीरी मिर्च लिया है, एक चम्मच amchur powder. इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब फ्रेंड्स ये बैटर ज़्यादा है तो हम हाथों से ही मिक्स कर रहे हैं, अगर थोड़ा बैटर होता है तो चम्मच से भी मिक्स हो जाता है। हाथों से मिक्स करने पे अच्छे से मिक्स हो जाता है। अब एकदम टेस्टी और चटपटी तीखी आलू बनके तैयार हो गई है। आलू हम साइड में रख देंगे, तब तक इधर बेसन का घोल तैयार कर लेंगे। हमने एक कटोरी बेसन ले लिया है और इसमें आपको ऐड कर देना है दो चम्मच मैदा। अगर मैदा ना हो तो corn flour ले लीजिए, मैंने corn flour लिया है। नमक स्वाद के अनुसार एक पिंच हमने यहाँ पे येलो फूड कलर डाला है। आपके पास अगर नहीं है तो आप हल्दी पाउडर डाल दीजिए। एक चम्मच ajwain ले लिया है क्रश करके, थोड़ा सा नमक स्वाद के अनुसार। आप मैदा ले सकते हैं, मैदा भी ना हो तो गेहूं का आटा ले सकते हैं। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के यहाँ पे हम गाढ़ा सा घोल तैयार कर लेंगे। हमारा बैटर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के तैयार करेंगे जिससे कि इसमें लम्स ना आए। अगर हम एक साथ डाल देते हैं तो इसमें लम्स आ जाते हैं। तो पहले थोड़ा चम्मच से मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद में हम इसको मिक्सर की सहायता से अच्छे से स्मूथ सा एक पेस्ट बना लेंगे। तो ये हटा देते हैं। अब इससे हम मिक्स करेंगे, देखेंगे कि बैटर हमारा कैसा जो है, कैसी इसकी कंसिस्टेंसी होती है। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके एडजस्ट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, बैटर हमारा तैयार है। थोड़ा पानी और चाहिए है, बस इसको जो है थोड़ा पानी और डाल के मिक्स करेंगे और उसके बाद इसे रख देंगे साइड में। अब यहाँ पे आपको आधा चम्मच से भी कम, वन फोर्थ चम्मच बेकिंग पाउडर ऐड कर देना है इसमें। तो इतने बैटर में और आलू में हमारी कम से कम फ्रेंड्स अट्ठारह उन्नीस टिक्की बनके तैयार हो जाती है टोटल। तो इस तरीके से हम आलू के छोटे-छोटे सबसे पहले हम टिक्कियाँ बना के तैयार कर लेते हैं। उसके बाद इसी टिक्की को बेसन में लपेट के कढ़ाई में फ्राई करेंगे। चलिए थोड़ी सी हरी चटनी बना लेते हैं। इमली की चटनी मैंने बना के रखी हुई है। अब यहाँ पे Hari Dhaniya, अदरक का टुकड़ा, एक दो लहसुन की कली, दो हरी मिर्च, थोड़ा सा नींबू का रस, थोड़ी सी बेसन की भुजिया डाल दिया है और इससे हमने एकदम टेस्टी टेस्टी चटनी तैयार हो गई है हमारी।
तो आप नींबू का रस ज़रूर डाल लीजिए, नहीं तो आपकी चटनी खट्टी नहीं हुई। अगर नहीं होगी, अगर नींबू का रस नहीं डालना चाहते हैं तो अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। तो देखिए, अब इसी तरीके से बेसन लगाते हुए हम अपने टिक्कियों को एक बार हल्का फ्राई करके निकाल लेंगे और उसके बाद में दोबारा इसको जो है करारा करेंगे। जैसे हलवाई लोग निकालते हैं, एक बार ऐसे हल्का हल्का फ्राई करके निकाल के मैं सारी टिक्की रख लूँगी, फिर जैसे जैसे सब लोग खाएंगे वैसे उनको फाइनल फ्राई करके देती जाऊँगी। तब ऐसे मैंने हल्का फ्राई करने के बाद एक बार गैस की फ्लेम हाई कर लिया, तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। अब मैं इसको कुरकुरा होने तक फ्राई कर लूँगी। फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और जो लोग हमारे वीडियो को देख रहे हैं, नए हैं हमारे चैनल पर, प्लीज़ वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए, फाइनल टिक्की तैयार हो गई है हमारी बेसन और आलू की, एकदम चटपटी, तीखी और स्पाइसी चटनी के साथ में ये टिक्की बहुत अच्छी लगती है फ्रेंड्स, और बहुत टेस्टी टेस्टी टिक्की तैयार है। तो आप लोग होली में ज़रूर बनाइएगा, ये होली स्पेशल टिक्की है और ज़रूर नाश्ते में खाइए, एंजॉय कीजिए। बहुत टेस्टी टिक्की बन के आती है। आप इस टिक्की को देखकर ये नहीं बताएंगे कि ये टिक्की हमने घर पे बनाई है, बिल्कुल दुकान की तरह ही हमारी टिक्की बन के आई है। तो अभी मैं आपको प्लेटिंग करके दिखाती हूँ। चलिए, टिक्की हमारी रेडी है। तो यहाँ पे हमने चटनी ले लिया है, ये हरी धनिया की चटनी जो हमने बनाई थी अभी, नींबू और हरी धनिया की, वो है। यहाँ पे इमली की चटनी है। इमली की चटनी की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे चुकी हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं। और टिक्की मैं अपना रख लूँगी इस पर, मैं दे दूँगी लिंक इसकी डिस्क्रिप्शन में, आप लोग देख लीजिएगा। और ये देखिए, चटनी हमारी एकदम तैयार हो गई है। कई तरीके की चटनी मैं अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ, आप लोग वहाँ से ज़रूर नोट कर लीजिएगा। दोनों चटनी की लिंक मैं दूंगी साथ में। और फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स और दोस्तों, रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। इसी तरीके से नई नई होली स्पेशल रेसिपी मैं आप लोगों के लिए नाश्ते के लिए लाऊंगी, लाती रहूँगी। देखिए, एक टिक्की मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ तोड़ के, कितनी अच्छी फीलिंग इसकी आई है और बैटर देखिए कितना अच्छा बना है। तो है ना लाजवाब डिश आज की, तो आप भी ट्राई कीजिए नाश्ते में और एंजॉय कीजिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care friends.